देखो पिछली टेन पर में तुमसे बात किये थे कि सात तरह की मूल रासिया होती हैं और सात ही मूल मातरग भी होते हैं तो आज देखो हम उसके आगे बढ़ाना शुरूर कर रहे हैं कि कौन सी वो मूल रासियां हैं, कौन से उनके CGS मात रख हैं, कौन से उनके SI मात रख हैं और उनको हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट कर देखो, देखां ध्यान से इधर बात करते हैं हम लोग, पहले हम तु जबने इन 7 चीजे हैं, तोंको हम प्पिछले टन भी बताया थे, फिर हम बता रहे हैं कि physics में दुनिया भर की चाहें, जितने भी तरह की physical quantity हैं उन सब physical quantity को हम इन 7 से रिप्रेजेंट करा सकते हैं, मतलब उन सभी को हम लोग इन 7 से पा सकते हैं, अच्छा, दो अलग type के quantities है उनके लिए अलग से बना दिया गया, उनको हम लोग क्या बोल देते हैं, उनको बोला जाता है, पूरक रासियां, ठीक है, पूरक रासियां, तो ये क्या, ये दो अलग से हैं, ठीक है, तो दो पूरक रासियां होती हैं, तो साथ मूल रासियां हो गई, इनसे दुनिया वर की इतनी भी सारी राशियां पाएंगे, इतनी भी तारे तरह के हम लोग physical quantity को पाएंगे, उन सब भाथिक राशियों को व्यूत्पन बोल देते हैं. जो उत्पन तुमने ऐसे उत्पन समझ लो कि वो इन सातों से उत्पन होता है लेकिन कौन से दो नहीं बना सकते हैं तो उन दो को हम लोग बना दिये हैं क्या पूरकरा से अलग से बना दिये कि भई ये इन सातों से डिफाइन नहीं हो सकता है कौन से हैं वो दो दो तरह के होते सेन्टीमिटर ठीक है इसी लंबाई का ऐसाई मातर होता है मीटर और किसे प्रतीक प्रतीक मतलब किससे हम लोग दिखाते हैं जब लूगों नहीं भूलते हैं कि 10 मीटर तो 10 M लिख देते हैं तो जो M लिखा होगी तो समझ जाएंगे कि वो मीटर लिखा हुआ ठीक है तो यह उसका प्रतीक हो गया 10 मीटर ठीक है फिर द्रबेमान इसका cgs मातरक होता है ग्राम तो द्रबेमान का cgs मातरक हो ग्राम सि मातरक होता है किलोग्राम ठीक है प्रतीक क्या है प्रतीक है केजी समय का cgs मातरक सेकेंड ही होता है सि मातरक भी सेकेंड होता है किस से दिखा देते हैं ऐसे और सह millennials की हमнитगी दो सेकंड में खतम कर देंगे तो दो सेकंड तो सेकंड जोगा उसको लोग केवल टू एस लिख देंगे ठीक है जैसे हम लोगों को यहां से इस क्लासरूम से बाहर जाने में आठ सेकंड लगते हैं तो एट सेकंड तो एट एस लिख देते हैं ठीक है तो यह इस तरह से हुआ तो ये तरीका हो गया, प्रतीक हो गया, सेकेंड को दिखाने का, फिर हम लोग बात करें किसके बारे में, विद्धुधारा के बारे में, विद्धुधारा, सीजियस मात्रक होता है, स्टैट एंपियर बोलते हैं, एंपियर तो तुम सुने ही होगे न, इसको बोल देते हैं, स जादा तर चांस है कि तुमको यह ऐसा ही मात्रा का अच्छे से पता होगा तो विद्धुधारा जिनका नहीं पता वो तुम याद कर लो अच्छे तरीके से क्योंकि बहुत यूज करना हम लोगों को विद्धुधारा तो यहां पर एंपियर किस से रिप्रेजेंट कर देते हैं प्रफीक क्या उसका कैपिटल एट ठीक है तो बड़े वाले यह से दिखाते हैं उस्मागतिक ताप ताप ही यह ताप बाननी था कि डिग्री सेल्सेस में लोग ताप मान निकालते हैं या केलिवि सेल्सियस तो एटेसे हैं या सेल्सियस जूष सेल्सियस ओसलिए के अच्छा अब ध्यान दो केलविन इसका ऐसा ही मातर होता है ठीक है तो क्ले कीमेan केसां विग्स लेकिन प्रतीख क्या है जैसे माननों तुम से बोले कि हमारे पास अच्छा यह तुम ध्यान दियो पदार्थ की मात्रा यह है जो हम लोग केमेश्ट्री सिगा यूझ में आता है हम लोग यह बहुत काम आएगा एक दो चैप्टर में यूज करते हैं वैसे इसको नहीं ही यूज करते हैं पदार्थ की मात्रा मोल जसने तुसे बुलेए न कि पांच मोल हमको ऑक्सीजन चाहिए तो एमो लिखते हैं ठीक है तो पांच मूल तो जब लिखना होगा तो एमो ए तो भूल जाओ कोई मतलब नी जोतिति वृता का सूठीयसी है स्टिल्प्सिंग देखओ लिंग दे रहें हैं एक पर हिंदी में भी लिख delivering है स्टिल्पS you कि ठीक है तो ये इस तरह से states में मात्रब इसाइज है मात विश्टार का हुता lib कैंडिला त्यक्ति है कैसे दिखाते हैं इसका प्रतीह किडी से रिप्रेजेंट करते हैं ठीक है तो यह हम तुमको क्या बता दी विए यह हम तुमको बता दी है पूरी तरह से सात मूहलराशीcyon के बारे में ठीक है अच्छा अब बात यह कम इस दोनों में इसे कौन सा मात्रक यूज करते हैं तुमको यादम बताये थे कि सीजेस मात्रक उतना यूज में नहीं आता है रटना है यह नहीं कि रटना नहीं है लेकिन हम लोग याद रखना 11 टोल में जब भी कॉश्चन करेंगे न तो अपना दिमाग एकदम क्लासिफाइड के रखें कि कि नहीं हम लोग को तो हर फिजिकल कॉंटिटी हर भौतिक रासी को ऐसा ही मात्रक में ही प्रियोग करना ठीक है तुमको पिछले टन पर बताये थे कि जो बोल दिया वह हम लोग को मानना पड़ तो वह बोले कि लमबाई हम लोग को मीटर में ही माप नी है तो हम चाहें इस कंट्री में हो भारत किसी भी देश में हर जगह लंबाई को मीटर में ही मापा जाता ठीक है अच्छा इस बहुत की हम अधीन में विद्धृद्धारां केलविन में पद रत की मातरा मोल में और जोती तिवरता केंडिला में मातती है ठीक है मूल रासियों और मूल मात्रकों के बारें बात अब आगे बढ़ रहे हैं अब सुनना ध्यान से जो दो पूरक मात्रक हम बोल रहे थे न यह इन सातों से नहीं डिफाइन हो पाता था क्योंकि जो जो डिफाइन हुए थे उसको तो में लोग व्यूतपन रासियां बोल दिये है न तो यह दो डिफाइन नहीं हो पाता रहे थे तो इन दोनों को अलग से बढ़ा गया है क्या बूला गया पूरक मात्रक बोल दिया गया देखो दो पूरक रासियां इनके बारे हम बात करते हैं एक बार पहला है समतलीय कोड ठीक है समतलीय कोड अभी समझते हैं गवा न धिरिदे पहले अच्छे से लिख लो इसको दूसरा क्या है दूसरा है घन कोड देखो अच्छे समझ लेते हैं दो पूरक रासियां होती है पहले वाले कोम लोग क्या बोल देते हैं समतलीय कोड और दूसरा क्या है घन कोड बात आती है सर समतलीय कोड क्या है समतलिय कोड वो कोड है जो हम लोग अपने बच्पन से पढ़ते आ रहे ठीक है 2D में होता है घन कोड 3D में होता है ठीक है 3D अब तुमको थोड़ा अजीब सा लग सकता है कि 3D में कोड तो बड़ी इंट्रेस्टिंग टाइप की चीज लग रही है लेकिन तुम अभी को हलका-फलका समझा देंगे उसको समझ लेना नोट कर लेना और बस भूल जाना क्योंकि 12 में जैसे इंटर करेंगे न तो जो पहला चैप्टर पढ़ेंगे इस्थिर वैदूत की वैदूत आवे सेवं छित्र के नाम से है वो तो उसमें तुमको खूब डिटेल में पढ़ जी बचपन वाला कोड अरे बचपन वाला मत समझ लेना भई कौन सा ये बचपन वाला कोड है ठीक है अच्छा बचपन वाला कोड कोड कौन सा तुमको एक जामपल देते हैं जैसे तुम वह नहीं देखें जो हम लोग पढ़ते थे कि कोड बराबर चापबटे तरी जैए वही कोड है बसका नाम बदल के अभी हम क्या बोल दा रहे हैं समतली कोड जैसे एक्जाम्पल समझो मालों इदर सामने देख रहे हैं अभी तो हम बोले कि हमको अपना मुंडी 90 डिग्री घुमाना है तो देखो हम अगर ऐसे घुमें तो हम देखो अपनी मुंडी जो अब हम लोग बात करते हैं किस पर फ़ले समतली कोड पर बात करते हैं देखना समतली कोड ठीक है इसको किस से दर्साते हैं इसको हम लोग फीटा से दर्साते हैं ठीक है क्या पड़े थे वही पुराना सुत्र याद कर लो क्या होता है भई कोड बराबर चाप बटे त्रिज Việt थीक的 तो फॉर्म लाक्न ऊगयाchem सी अब दियां K यहांतना विन तक तो बात समझ भी इसका उधारव देख लेते हैं यह पूरादी कहानी दिवोट इसको जानते हैं और यह के अर्छिंट ट्वैस्ट अर्शिको है इनक का निर्ट मनने। भी मुंत मफने के फिरत is कुछ दिखरे है ठीक है ठीक है थोड़ा गडबड बंड़ है लेकिन चलो अ कि ध्यान से जह से मालेते कि हम इतना यंगल गुमें इतना देखो इतना घुमें यह हमारे सरकल का रेडियस है लेट से कैपिटल आर ठीक है तो यह वैली होगा कैपिटल आर हम यह एंगल घुम गए को ना कोड थीटा तो जो हम इस सरकल पर जो इस वृत्त पर चले न इस वृत्त का जो यह दूरी है इसी को हम लोग चाप बोलते हैं और चाप होगे क्या कि एल मान लेते ठीक है और यह तुम लोग के पास सुत्र है अब देखो ध्यान से अगर हम चाप लिखे तो चाप क्या जाएगा एल बराबर कोड कितना बनाए थीटा और यह डिस कितना है आर यह नाम लोग अपने बहुत तेवी ज्ञान में बहुत जगा ही अब यहां ने एक बहुत ज़रूरी बात है वो समझते हैं देखो जब यह कोड लिखते हैं तो सदैव सदैव याद रखना एकदम अच्छा अब तुमा दिमाग में आ सकता है कि सर अगर इसको रिडियन लिखना तब तो लोग बचपन से तो इसको डिगरी में पढ़ते हैं बिल्कुल सही बात है डिगरी में पढ़ते हैं लेकिन जब भी इस फॉर्मली में यूज करना होता है न तो इस फॉर्मली को लगाते हो एकदम रट के रखो कि यहाँ पे फॉर्मला तभी यूज करना है जब भी कोड किसमे होगा रेडियन में होगा ठीक है इसको हम गायब कर दे रहे हैं इन दोनों को भी गायब कर दे रहे हैं इस हेडिंग को भी गायब कर दे रहे हैं ठीक है तो इसको लिख लो और याद भी कर लो, क्या होता है, कि भाई, pi radian equals to sir 180 degree होता है, बोले हाँ sir, सही बात है, तो pi radian equal कितना क्या बताओ, 180 degree, अच्छा, जो यह radian लिख रहा है न, इसको shortcut में c बोल देता है, pi c equal 180 degree, ठीक है, यह जब इसको लोग बदलते हैं, कई बाद जब angle से radian म जाते हैं तो यह बहुत काम में आता है, ठीक है, तो इसको अच्छे से लिख लो, याद भी रखना है, अच्छा, बच्चों को जो confusion है, हम उस पर बात करते हैं, कई बाद बच्चे confused होते हैं, तो हम उसको ने एक उधारण से समझाने कोसिस कर रहे हैं, उधारण, ध्यान द देना तो, पाई का, छोटा-छोटा लिख दियें क्या भाई, दिख रहा हैं कि नहीं, पाई का मान होता है, इसको बहुविकल्पी बना देते हैं, ओप्चन दे रहे हैं, देखना ध्यान से, पहला है, एक सव असी डिग्री, दूसरा है, एक सव असी रेडियन, तीसरा है, थ्री पॉइंट वन फोर, चोथा है, थ्री पॉइंट वन फोर डिग्री, चलो, एक मिनट के लिए वीडियो पहले पॉस करो, और ध्यान से सोचो, जब हम बोलते हैं, वीडियो पॉस करने के लिए, तो तुम जरूर से वीडियो पॉस करके, एक बार क्वेशन को अटेम्ट किया करो, इससे क्या फायदा को वो हम बताते हैं, तो तुम फिर से क्या करते हैं, या हम से क्लास में होते हैं, कोई क्यों पॉस करते हैं, या हम से वो पुछ जाता हैं, बहुत अच्छी बात है तब तो, या हो सकता अगर नहीं होता तो तुमको ये तो क्लियर होता ने कि अच्छा ये जो कॉंसेट बताया गया वो समझ में नहीं आया तो तुम फिर से क्या करते कॉपी पड़ते या को जुगार लगाते या किसी से डिसकस करते या हम से पूछते अब अभी हम तो नहीं तो तुम क जब जब यह करते जाओगो तो तुम्हारा टॉपिक भी रिवाईज होता जाएगा साथ में और जब तुम वीडियो इंड कर रहे हो तुम्हारे दर पूरा कॉंफिदेंस रहे हैं कि सर जितना भी कॉस्टन कराए हैं वो सब का सब कॉस्टन हमसे बन गया ठीक है या नहीं बन कि तुम्हारे चाइगा को श्ली एंड को समझेंगे और फिर तुम्हारे बढ़ती जाएगे तो समझ में जाएगा इसलिए जब हम बोले नंकी विडियो पाहँच करो एक मिनट के लिए पले question को attempt करवो तो जरूर ये करना कर ना कि बोले कि यह रोक है, तुरन्ट रोक दो वीडियो को, कितनी देशकर के मतल्य किले कर एस निये कि बोले को बोल रहे हैं कर रहा है और उतने देर के लिए question को attempt कर लो धीक है, देखना ध्यान से तो चलो इस वीडियो को नहीं पहले एक मिरट कर रोको और क्योश्चन को एटेमट कर लो तो एक बार अब attempt करने के बाद सुनना ध्यान से भाई पाई के मान के बारे में बात करने कि पाई का मान होता है देखो यहां हम तुमको एक उधारण दिये हुए यहां हम यह नहीं बोलें कि पाई बराबर 180 डिगरी हम बोलें पाई रेडियन बराबर 180 डिगरी कभी भी पाई जो है वो 180 के बराबर ही ता गलत है यह देखो यह लिखर है हूँ तो एकदम गलत है पाई कभी भी 180 के इकल थोड़ी होता है गलत है भाई पाई रेडियन 180 डिगरी के इकल होता है बात समझ में आ रही है बोलें अच्छा से देखो ध्यान से तो पाई रेडियन जो था वो तो 180 डिगरी होता है बट लेकिन अगर हम बात करें कि भाई के बारें बात करते हैं तो सुनना ध्यान से जो पाई होता है इसके खुद की वैल्यू कितनी होती है 22 by 7 22 बटे 7 और इसको डिवाइड करते हैं कितना जाएगा 3 दसमलो एक चार आएगा तो जो पाई का मान होता है वो होता है 3 दसमलो एक चार तो इसका कौन सा उप्षन सही हो जाएगा तीसरा सही हो जाएगा ठीक है तो ख्याल रखना कि पाई रेडियन 180 डिगरी होता है कभी भी पाई 180 के बराबर नहीं होता है पाई का जो एक्चुल मान है वो कितना होता है 22 बटे 7 और 22 बटे 7 निकालेंगे तो कितना आता है 3 दसमलो एक चार आता है ठीक है तो यह हम लोग किसके बात कर लिए अच्छे से समतल्य कोड के बारे में ठीक है तो यह तो हम लोग को clear हो गया भई कि यह रही समतल्य कोड की कहानी अब बात आता है किसके बारे में बताओ सेकेंड वाले की बारे में कि दो दूसरा पूरक रासी है वो क्या था बताओ, वो था घंकोड, तो अब हम लोग घंकोड को समझते हैं, देखो घंकोड जो है न, हम तुम से बताए न, कि जब गौस का नियम हम लोग 12 में पढ़ रहे होंगे, तब वहां बहुत अच्छे से बताया भी जाएगा, खूब सारा क्वेश्चन कराएगा त तो अभी जो हम तुमको बता रहे हैं, वो बस लिख लो, अच्छे से समझ लो, समझ में तो थोड़ा कमी आएगा, अच्छे से नहीं समझ पाएगे, लेकिन कोई बात नहीं, देख लो, कौपी में लिख लेंगे, रट लेंगे, और महां लिख लेंगे, कि इंतजार करेंग ख़एगे, कब कब बताओ, ट्विल्थ का, जैसे ही ट्विल्थ आएगा, तुरंत यह चीज, क्लियर हो जाएगी, देखो पहले घान कोड को किस से दर्सा देहें, इसको दर्सा आते हैं, उमेगा बोलते, उमेगा, उमेगा, ठीक है, तो मेगा लिखा हुआ है, इसको दिमाग लगाते थोड़ा ना तुम फुटबाल को फुटबाल का ना कोई एक पर्टिकुलर हिस्सा कट करो साइड से तुम निसान बनाओगे तो वो जो निसान है उसका किनारे किनारे जो है उन सब को एक फूर तो अगर हम उस पुटबाल का कोई केंदर होगा की नहीं सब को हम केंदर से मिला दे को तुम ब्हुत से सब्लिक में का कॉन टाइब बहुत कुप्पी टाइप कर दिख रहा है तुम देखो वह वाला जो कुप्इट गपका होगा तुम देखो वह एक सर्फिस एक एरिया टाइप दिखेगा इप PERS Spом जो मालनों काईस खरी में ऐस खरी दे आइस कॉफ का ही भाग गया तुम्हार हाथ में खर जिम स्क्राइब का जो बहार वाला कबर वो देखे गया ठीक है अब अगर तुम को एक एरिया ऐसा दिखाई देगा कि ने ऐसे ठीक है और पिछिटा कि कहीं एक कौन खतम हो रहा होगा तो देखना ऐसे कुछ होगा थे फो फूलका बराने कोसेश करें थ्रीडी में है तो तुमको समझना पढ़ेगा बहुत भैतर तरीके से देखो यह वाला जो एंगल है इसी को हम लोग घन कोड बोल देते हैं घन कोड चीक है और ओमेगा का फॉर्मुला क्या होता है उमेगा का फॉर्मुला था है जो यह सरफेस है जो यह कट किया हूओ है जो आइस क्रीम लिएक भाग गयाँ तो जो यह ऊपर वाला सरफेस खाली कर देंगे तो जो आगे वाला पॉर्शन खाली हुआ है पूरा तो तुम देखो वो उसके सेंटर पे जाके केंदर पे जाके एक चोड़ा सा एंगल बना रहा होगा कि नहीं इंग्जामपल दिखाते हैं देखना देखो देखो यह जो कौन है देखो यह नी आईसक्रिम गाया तो तो यह पर टीकुलर जो एरिया है वह जो एकल बना रहा हो जो और फेंगल ना उसी एंगल को मुझा बोल देते हैं घन कोड़् ठीक है अच्छा यह 3D में तम साफ दिख अब अच्छे से डिटेल में समझना है तो अभी बेसिक बेसिकल इतना बहुत है चलो आगे बढ़ रहा है अब हम लोग देखो अच्छा अगर हम NCRT के साब से बात करें न तो अब हम लोगों कुछ दू मिज़र टॉपिक पढ़ने हैं ऐसे सही से देखा जा तो पढ़ने तो तीन है फले दो मिज़र टॉपिक कौन कौन से हैं एक है तुरूटी दूसरा है सार्थक अंक क्या है उस टाइम पर हम लोग देखेंग अच्छे से तीसरा जो टॉपिक है वो है वीमा ठीक है तो हमने यहां पर तुमको वीमा से स्टार् रहे हैं क्योंकि हम जिसे एक्चुली में कहा है न कि मात्रक के बाद वीमा पढ़ाना ज्यादा सही है अच्छे से समझ में भी आ जाएगा ठीक है जैसे हम लोग वीमा पढ़ लेंगे तो फिर हम लोग एंसे आर्टी के वापस सिक्वेंस पा जाएंगे और फिर तूटी और सार्था कंक भी पढ़ लेंगे ठीक है अज़ा कुछ स्किप्सा नहीं हो रहा है बस हम सिक्वेंस चेंज कर रहे हैं पहले हम वीमा पढ़ा दे रहे हैं फिर तूटी और सार्था कंक पढ़ाएंगे कहानी क्लियर है अच्छा समस्ते हैं भई थोड़ा सा पहले वीमा के बार क्यária की अलग अलग चीजों को मात्रक कितरीके से एक कर देती हैं जैसे कई अलग चीजरिससे हैं किस्त्रा लंबाई है कुछ शुद्स चोड़ाई या घ्राई होगा ऐसे घ् तो तुमा देखो हर में सब में तीनो में मात्रक वही है कि नहीं जो कि अंदो कमरे में कमरे में लंब decía आज चीज होती चड़ाई अलग उचाय अलग चीज होती है तो हम उसके परीधी पर चल रहे हैं कि नहीं तो तुम सुचो वहां भी मीटर जो कि परीधी एकदम अलग चीज़ है ठीक है या मानलो कोई ऐसा पार्क है जो चौकोर टाइब का है ठीक है अगर वो चौकोर टाइब का है तो जब हम वहां बात करेंगे तो वहां फिर से हम उसके परीधी उसको परीधी बोलना तो ठीक नहीं है हम उसके परिमाप पे चल रहे हैं कि नहीं दो बार लंबाई में चलेंगे और दो बार उसके चौड़ाई में चलेंगे बात क्लियर हो र परिमाप इत्यादी इन सब चीजों के केस में यही बात होती है थिक है परिमाप इत्यादी तो इक सब एक्दम अलग अलग चीज़़ी हैं लेकिन फिर भी इन सभी का जो मातरक है मातरक वो समान मैं ठीक है यह छैसर यह बातों समझ वे आ रही है लमबाई 10 मिटर 5 मिटर 24 दर 40 मिटर 50 मिटर वार बोलМ बूलेंगे क्योंकि हम हर बार ऐसाई मात्रक को लेके चल रहे हैं, तो मात्रक समान है, क्या है, बुले मीटर है, प्रतीक M था तो M से काम चला रहे हैं, तो ये समझ में लोगों को आ गया, ठीक है, अच्छा सर, ऐसी कोई चीज है, तो इन सब चीजों को एक कर दिया, कौन, बुले इसका म मात्रक तो मात्रक को बहुत सही से दर्साने के लिए एक और चीज का इजाद किया गया वीमा जो कई सारी अलग-अलग भौतिक रासियों को एक जगह समान रूप में ले आता ठीक है तो अब हम लोग बात करते हैं किसकी वीमा की परिभासा की देखना कि भाई वीमा की परिवासा क्या उस पर बात करते हैं आप देखो सुनो ध्यान से किसी भौतिक रासि की वीमा उन घातों को कहते हैं जो उस रासि को प्रदर्सित करने के लिए फिर देखो ध्यान से किसी भौतिक रासि की वीमा उन घातों को कहते हैं जो उस रासि को प्रदर्सित करने के लिए मूल रासियों पर चड़ानी पढ़ती है ठीक है एक दम ध्यान से देख लो यहीं एक तरीका होगा यहीं है वीमा की परिवासा ठीक है वीमा कोई अलग चीज नहीं है वीमा मूल रासियों पर लगने वाले घात कहीं बारे में है ठीक है कि मूल रासियों की जो है न किसी भौतिक रासियों को दिखाने के लिए मूल रासियों पर जो घात लगाते न उसी रासि को क्या बोल देते हैं वीमा बोल देते हैं उस भौतिक रासिक है जैसे उधारण देखो उदाहर है ठीक है मालों बोले कि बताओ भई चाल बराबर क्या होता है तो चाल बराबर सुत्र क्या होता है बताओ दूरी बटा समय से होता है अच्छा दूरी एक तरह की क्या है बताओ लंबाई ही है की नहीं लंबाई और समय तो समय है यह बिचारा अच्छा इसको उपर लेके जाओ तो लंबाई तो वही रहा कुछ नई पावर है घात है तो उसके हम घात एक लिख सकते हैं समय को उपर लेके गए तो समय की जो भी घात उसका चिन बदल जाएगा कुछ नही लिखा है मतलब एक घात था, ऊपर ले गए, तो माइनस एक घात हो घड़ा, ठीक है, तो अब देखना, लमबाई में चाल की विमा कितनी हैं बताओ, तो बोले घात पर देखो तो लंबाई के कितनी घात है बताओ एक तो लंबाई में जो चाल की वीमा है वो कितनी है एक ठीक है और इसी तरीके से समय में चाल की जो वीमा है समय की घात देख लो तो समय की घात कितनी है माइनस एक तो माइनस एक आ गया तो ये बात तुमको घात को ही बोल देते हैं, ठीक है, कौन से भौतिक रासियों पर जो मूल रासियों उनकी बात कर रहे हैं, तो किसे भी भौतिक रासियों के कर वीमा बतानी है, तो उसको पहले मूल रासियों में बदल लो, मूल रासियों के जो जो घात आई होगी, वही उस भौतिक रासियों क की कुछ वीमाएं बना लिए तो देखते हैं धान से और उनको फिर नम लोग उस तरीके से बात करेंगे ठीक है देखो वीमा यह ऐसे हेडिंग लिख लेते हैं मूल रासियों की वीमा ठीक है दिखना ध्यान से देखो पहले बात वीमा लिखते वक्तना हमेशा कैपिटर लेटर लिखते हैं उसको बड़े वाले डब्बें बंद कर देखो जैसे दिमाग लगाते हैं पहले बात करते हैं किसकी लंबाई की ठीक है यहां हम लोग लिखते हैं वीमा को तो लंबाई की जो वीमा होती है वो होती है कैपिटर एल ठीक है समय की बात करते हैं समय की जो वीमा होती है वो होती है कैपिटर टी ठीक है द्रब्यमान द्रब्यमान की जो वीमा होती है वो होती है कैपिटर एम ठीक है यहां तक अच्छ, और अगर हम बात करें, ऐसे ही, तो विद्दुत धारा, विद्दुत धारा की जो वीमा होती है, वो होती है A, और इसी तरह से ताप का, उसमा गतिक ताप, इसकी जो वीमा होती है, वो होती है, ठीटा, या फिर किसी-किसी किताब में T भी प्रयोक करते हैं, T नहीं, के प्रयोग करते हैं ठीक है तो थीटा या के तो देख लो ध्यान से एल टी एम और ए बदार्थ की मात्रा और जोतित इवरता की विमा नहीं होती है वैसे जोतित इवरता हम लोग तो यूज करना नहीं है ठीक है अच्छा तो यह ओ गई विमा हम लोगों की किसके किसकी उन कॉश्चन में ठीक है थोड़ा ध्यान देते हैं मूल रासियां ठीक है कुछ उधारण से शुरू करते हैं थोड़ी कहानी आसान हो जाएगी जैसें तुमसे बोलें उधारण सुरू करते हैं ना उधारण वापस उसी बात पर आते हैं पहला कि भाई चाल की वीमा ग्यात कर रहे हैं चलो दो मिनट के लिए वीडियो रोको और क्वेश्चन ट्राई कर लो तो कि चालो कर लियें क्या ट्राई देखना हल करते हैं का बाता हो बड़े सर चाल बराबर होता है दूरी बटा समय इपसे दूरी एक लंबाई है की नहीं तो लंबाई का क्या लिखते हैं बताओ वीमा क्या लिखें ल और समय का क्या लिखें तुर देखो चाल की जो विखे हैं चाल की दीमा वी इसका विखेंव किंदा जाएगा ऐसा दिक bueno चाल की विमा में कितना है बताओ लंबाई में एक तत्था समय में कितना है बुले समय में बात समझ में आ रही है कि ने बुले समय में ठीक अच्छा जैसे यह किये न, वैसे ही चलू, वेग की वीमा ग्यात करते हैं, वेग की वीमा ग्यात करें, ठीक है, चलो ध्यान दो अब, फिर से वीडियो रोको दो मिनट के लिए, और क्वेशन अटेम्ट कर लो एक बार, अब ट्राई करने के बाद सुनना ध्यान से, फिर इसके हल पे आ होता था, वेग का सुत्रियाद है क्या, नहीं आ, तो देखनो अच्छे से, वेग बराबर होता है, विस्थापन बटा समय, ठीक है, तो विस्थापन बटा समय हो गया भई, अच्छा, विस्थापन बटा समय हो गया तब तो समझ सकते हैं लोगा आराम से, विस्थापन भी और वेग की वीमा जो है वो समान आ गया की नहीं क्योंकि ये भी तो एल्टी की घाते माइनस एक ही आया था तो हम दुबारा बोल सकते हैं कि जो वेग की वीमा है वो लंबाई में एक और समय में माइनस एक है ठीक है एक आदा और उधारड करते हैं थोड़ी से और कहानी समझ जाएगी देख्टा बात करते हम लोग किसके बारे में तौरड के बारे में तीसरा उधारड तौरड की वीमा ग्यात करें ठीक है तौरड की वीमा ग्यात करें बोले सर अच्छा याद करो तो वेग परिवर्तन की दर को तौरड करते हैं यही होता है क्या हम इसके हल में तुमको पहले सुत्र बता देते हैं अगर सुत्र याद है तो वीडियो यहीं रोक लो और दो मिनट ले ट्राई कर लो नहीं आद है तो सुत्र देख लो तौरड बराबर क्या होता है वेग परिवर्तन बटे समय ठीक है यह रहा सुत्र चलो अब दो मिनट ले वीडियो रोक लो और कोशन ट्राई कर लो अब ट्राई करने के बाद सुनना अच्छा परिवर्तन का मतलब क्या हो गया बताओ याद करो किसी भी ची में असान है कि अंतिम में से प्रारम भी घटा देते हैं रसंत उसे बोलें कि हम सुरू में घर से मालो यहां से निकले या कोचिंग से निकले हम चल रहे हैं दस मीटर प्रति सेकंड से ठीक है हमको रास्ते में कोई दवडाली एक्दम की भेंकर रे भीया पैसा बाकी था माल खेंदालो ठीक है तो इस मेटर पर सेकंड से चलने लगे हमारे वेग में कितना परिवर्तन हो गया तो वेग में जो परिवर्तन है वो क्या होता है अंतिम माइनस प्रारंभिक फाइनल माइनस इनिसियल तो बोले पहले कितने चल रहे थे 10 से बाद में कितने चल लगे 20 से तो परिवर्तन कितने का हो गया 10 का हो गया कि नहीं लेकिन अगर तुम ध्यान दो तो इसका मात्रक रुख जो हम फिर से लिख रहे हैं पहले चल रहे थे 10 से बाद में चल लगे 20 से और इसका भी कितना, दस मीटर प्रति सेकंड, जब घटाओगे, तो जो बचेगा, वो भी मीटर प्रति सेकंड में होगा कि नहीं, तो यहां से हम क्या सीखें, यहां से हम सीखें, कि चेंज चाहे भले तुम निकाल लो, हो सकता है मान बदल जाए, लेकिन मात्रप तो वही रह आएगा, मतलब चाहे जिसका भी परिवर्तन निकाल रहे हैं, मात्रप तो वही आने वाला है, तो यहां वेग का परिवर्तन है, तो भी कोई फरक नहीं पड़ता है, यहां तो वेग की ही वीमा नाएगी, और यहां समय की वीमा आएगी, समय की वीमा तो T, और वेग की वीम से था माइनस एक माइनस एक जुड़ जाएगा तो यह किसकी वीमा आगई बताओ यह वीमा आगई तुरड की तुरड की वीमा बताओ लंबाई में कितना बोले लंबाई में तो सर एक ही है देखो लंबाई में एक तथा बताओ समय में कितना बोले समय में minus 2 है यहां तक की बात समझ में आ रही है तो यह इस तरीके से clear है यह बात note कर लो इसको अच्छा एक और चीज़ देख लेते हैं एक और का विमा निकालते हैं अब कौन बच रहा है देखो एक बहुत असान सा है उसको भी समझ लेते हैं फिर बाके हम लोग next time पर थोड़ी practice और करेंगे विमा निकालने पर चलो फोर्थ देखते हैं फोर्थ बात करते हैं किसकी बल की बल की विमा ग्यात करे ठीक है देखना सुनना घ्यान से फिर चैसा करो दो मिनटले वीडियो रोको और question try कर लो अब try करने के बाद सुनना भाई बल F बराबर होता क्या है द्रबे मान गुड़े त्वरड होता है क्या याद करो नाइंत में तो पढ़ी होगे बल बराबर द्रबे मान गुड़े त्वरड तो बले बस वीमा लिखना शुरू करते हैं अगर हम वीमा लिखें बल की द्रबे मान का क्या था द्रबे मान का अगर याद हो तो capital M था वीडियो में पीछे जाके देखो या तो नोट की होगे तो वहाँ देख लो त्वरड की बात करते हैं तो रड कितना है एल ट की घाते-2 अगर हम इन दोनों का गुड़ा कर लिए तो यह कितना आ गया बताओ M L ट की घाते-2 हो गया तो यह किसकी value आगे बताओ यह आगे बल की वीमा अब पूछा जाए अगा है बल की वीमा बताओ बोले द्रबेमान में कितना बोले द्रबेमान में एक लंबाई में कितना बोले सर लंबाई में भी एक तथा समय में कितना बोले समय में सर समय में कितना बताओ समय में है माइनस दो ठीक है दरबिमान में एक लंबाई में एक तथा समय में समय में माइनस दो ठीक है, यह किसकी बाध हम अम लोग कर रहे हैं बल की विमा में की अब बोए सकता है तुम्हारे दिमाग में आएगा कि सर यहां तो दरबिमान भी आ गया यहां तो दरभुमान नहीं आए था तो यहां पर गला जाएगा तो द्रभवामान में की कितनी दिया लें आजव requires तो यहां पर अंगे application kingdom the वी यह लिएमान है अरे अगर नहीं है तो भी तुम द्रभविमान को घाते जीरो लिख सकते हैं कि ने किसी बी चीज का घाते जीरो भी मा बोल देंगे, ठीक है यहाथ है, बस करते हैं, वाकिं लेक्षन पर तुमको पढ़ाएंगे इसके आगे, देखो इस लेक्षर में हम लोग सिखें, कि वो जो साथ भौत एक रासिया है, उनका CGS मातर क्या होता है, MKS मातर क्या होता है, और उनका प्रतीक क्या है, ठ सकते हैं, तो ऊन रासियों को व्यूतपन रासिया बोल दिया गया, दो रासिया उथ पंड नहीं कर सकते थे, तो उनको अलग से पढ़ लिया गया, पूरक रासियों के नाम से, कौन-कौन से थे वो, एक था समतलीय कोड, दूसरा था घन को, ठीक है, फिर हम तुमको बतायें को ही उस भौतिक रासी की वीमा हो जाएगा ठीक है फिर कुछ उधारण किये बाकिन नेक्स टेंट पर अगेन हम लोग कुछ उधारण करेंगे वीमा कैल्कुलेट करने पड़ ठीक है चलो बस करते हैं वीडियो पसंद आये इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल फिजिक्स बिहाइंड एवरिटिन को सब्सक्राइब करें और इस चैनल को सभी के साथ सेयर करें